जटिल समस्या हो या भाग्य बाधा हो, व्यापार, नौकरी, शादी की समस्या, career की चिंता हो या वैवाहिक जीवन में हो सुख का अभाव, पाइए अपनी समस्त ज्योतिष्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमत्कारी, प्रभावशाली समाधान। एक जाना माना और विश्वसनीय नाम आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी। काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिष्ठित और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त राज ज्योतिषी परिवार की आठवीं पीढ़ी के ज्योतिषी और वास्तुशास्त्री आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी के द्वारा व्यक्तिगत या फिर फोन पर अपॉइंटमेंट लेने के लिए कॉल करें nine eight one eight three double zero one four six, double nine nine zero seven two four one three one या फिर ईमेल करें sharma dot vaibhav at the rate Gmail dot com पर।
नमस्कार मित्रों, मैं हूँ vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। मित्रों, रोज की तरह आज फिर मैं आपके लिए चार उपाय और आपका राशिफल लेकर के आपके सामने उपस्थित हूँ। तो समय नष्ट किए बगैर हम लोग चर्चा कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। आज का पंचांग इस प्रकार है। अंग्रेजी तारीख 27 जुलाई 2017, विक्रम संवत 2074, मास चल रहा है श्रावण का, यानी सावन का महीना है। शुक्ल पक्ष चतुर्थी के उपरांत पंचमी तिथि आज बन रही है, बृहस्पतिवार का दिन है। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र है, योग है परिकरण है विष्टि और तिथि और पर्व अगर की बात करते हैं तो आज नागपंचमी की तिथि है और नागपंचमी का त्योहार जो है हमारे हिंदू संस्कारों में बहुत विशेष स्थान रखता है। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब हम लोग कार्यक्रम को आगे बढ़ाएंगे। सबसे पहले बात करेंगे पहली तीन राशि के बारे में और उसके बाद आज का पहला उपाय। तो मेष राशि, अधिकारियों के कारण आपके कष्ट आज बढ़ सकते हैं। तो मेष राशि के जातकों को थोड़ा सा आज अलर्ट रहना चाहिए कि उच्चाधिकारी, सीनियर बॉसेस आपको कहीं परेशान न करें। अगर आप व्यापारी वर्ग हैं, ये तो बात रही नौकरी पेशा लोगों को, उनके सीनियर बॉस परेशान कर सकते हैं। अगर आप बिजनेसमैन हैं, नौकरी पेशा नहीं है, व्यापारी वर्ग हैं, तो ऐसे में आपको सरकारी तंत्र से कोई कष्ट और परेशानी आती दिखाई देती है। अपने व्यावसायिक क्षेत्रों का विस्तार करने के लिए समय और दिन आपके पक्ष में है, लेकिन थोड़ा सा सावधानी आपको बरतनी पड़ेगी। सरकारी तंत्र से कुछ बाधा विघ्न आ सकता है।
आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम कठोराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए और किसी भी व्यक्ति के साथ कोई कठोर व्यवहार नहीं करना चाहिए। आपके लिए शुभ रंग बनता है पीला और शुभ अंक बनता है आठ। अब बारी वृषभ राशि की। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यों में जोश और उत्साह का भाव बनाए रखने की आवश्यकता है। आज का दिन आपको नाम और धन दोनों उपलब्धि कराएगा। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम त्रिपुरांतकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप कर लेना आपके हित में होगा। बिना सोचे समझे कोई निर्णय आज आपको नहीं करना चाहिए। आपके लिए शुभ रंग बनता है नीला और शुभ अंक बनता है छह। अब बारी मिथुन राशि की। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए रिश्तेदारों व सगे संबंधियों से मेल मुलाकात के अवसर बन सकते हैं। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम वृषांकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप कर लेना आपके हित में होगा। क्रोध करने से बचना चाहिए। आपके लिए शुभ रंग बनता है हरा और शुभ अंक बनता है एक। तो मित्रों, अब हम लोग कार्यक्रम में बात करेंगे आज के पहले उपाय की। आज का जो पहला उपाय है यह है मानसिक शांति प्राप्त करने के लिए। कई बार ऐसा होता है कि हम लोग अचानक बैठे-बैठे जो है किसी चिंता में घिर जाते हैं। कोई अनजाना भय, एक अजीब सा डर जो है हमें अंदर अंदर खाने लगता है। ऐसी स्थिति में चिंता से बचने के लिए और भय से मुक्ति के लिए जब आपको अचानक प्रॉब्लम आ जाए ना, स्ट्रेस आने लगे किसी चीज का, तो कम से कम 11 बार गायत्री मंत्र का जाप आपको कर लेना चाहिए। जहाँ बैठे हैं, जैसे बैठे हैं, बस फुटवियर्स उतारे और आपने उंगलियों पर गिन के 11 बार जाप कर लिया। किसी भी प्रकार की चिंता होगी आपको तुरंत चुटकियों में वहीं बैठे बैठे उसका चमत्कार दिखेगा और स्ट्रेस फ्री हो जाएँगे आप। दिमाग से जो भी बोझ है वो उतर जाएगा, चिंता जो है वो मिट जाएगी। उसका कोई ना कोई हल, कोई ना कोई सही सार्थक समाधान आपको अपने आप ईश्वर की प्रेरणा से विचारों में, दिमागों में आ जाएगा। तो ये तो बात रही पहले उपाय की। अब बात करते हैं कर्क, सिंह और कन्या राशि की। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए जोश, उत्साह और ऊर्जा शक्ति को बनाए रख करके आप अपने कार्यक्षेत्र में वृद्धि कर सकते हैं। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम वृषभारूढ़ाय नमः मंत्र का 108 बार जाप कर लेना आपके हित में होगा। रोग को अनदेखा नहीं करना चाहिए। आपके लिए शुभ रंग बनता है लाल और शुभ अंक बनता है 9। अब बारी सिंह राशि की। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए आजीविका और आय का प्रत्यक्ष संबंध बना हुआ है। निराशा के भाव आने के योग आपके अंदर दिखाई देते हैं, उससे बचना होगा। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम भस्मोद्वेलित विग्रहाय नमः मंत्र का 108 बार जाप कर लेना आपके हित में होगा। तनाव लेने से बचना चाहिए। आपके लिए शुभ रंग बनता है भूरा और शुभ अंक बनता है 5।
अब बारी कन्या राशि की। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए आप अपना महत्वपूर्ण समय अपने मित्रों के साथ आज व्यतीत कर सकते हैं। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम साम प्रियाय नमः मंत्र का 108 बार जाप कर लेना आपके लिए हित में होगा। यात्रा करने से आपको बचना चाहिए। आपके लिए शुभ रंग बनता है ग्रे और शुभ अंक बनता है तीन। तो अब हम लोग कार्यक्रम में बात करेंगे आज के दूसरे उपाय की। आज का दूसरा उपाय है माँ लक्ष्मी की भरपूर कृपा प्राप्त करने का। तो ऐसे में माँ लक्ष्मी की अपरंपार कृपा प्राप्त करने के लिए 11 गोमती चक्र और 11 लक्ष्मी कारक कौड़ियाँ लाल कपड़े में लपेट करके बांध करके धन रखने के स्थान पे आप रखते हैं तो माँ लक्ष्मी की कृपा मिलती है। मैंने कुछ दो तीन दिन पहले के एपिसोड में बताया था कि ये जो गोमती चक्र होता है वह स्वतः ही सिद्ध होता है, उसको सिद्ध करने की आवश्यकता नहीं होती। बस एक बार आप धूप दीप दिखा दीजिए, वो एक्टिवेट हो जाता है, जागृत हो जाता है, उसकी एनर्जी जो है वो काम करने लगती है। तो और उसके साथ जो धन कारक कौड़ी है वो तो अपने आप में धन का स्वरूप है। आज से कुछ सौ साल पहले धन तो हुआ नहीं करते थे, ये पेपर के नोट्स तो चलते नहीं थे, उनकी जगह ये कौड़ी ही जो है वो रुपए पैसे के लिए एक्सचेंज में काम आती थी, तो वो अपने आप में धन का प्रतीक है, उसको आप रखेंगे तो आपको फायदा मिलेगा। तो ये तो बात रही आज के दूसरे उपाय की। अब हम लोग चर्चा करते हैं तुला, वृश्चिक और धनु राशि के बारे में। सबसे पहले तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए असहयोग की भावना आप में अधिक रहेगी, आपके संबंधों को यह भावना प्रभावित कर सकती है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम स्वरमयाय नमः मंत्र का 108 बार जाप कर लेना आपके हित में होगा। निवेश करने से बचना चाहिए। आपके लिए शुभ रंग बनता है सफेद और शुभ अंक बनता है सात। अब बारी वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए मित्रों पर इस अवधि में विश्वास किया जा सकता है। वाद विवाद के स्थानों से स्वयं को दूर रखने का प्रयास करें। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम त्रयी मूर्तये नमः मंत्र का 108 बार जाप कर लेना आपके हित में होगा। बिना सोचे समझे कोई अनुबंध नहीं करना चाहिए। आपके लिए शुभ रंग बनता है गुलाबी और शुभ अंक बनता है एक। अब बारी धनु राशि की। धनु राशि वाले जातक लोगों के लिए अप्रत्याशित लाभ आज आपको शीघ्र धन कमाने की ओर प्रेरित कर सकता है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम अनीश्वराय नमः मंत्र का 108 बार जाप अवश्य करना चाहिए। आज ऐसा कोई भी काम, कोई भी व्यवहार न करें जिससे किसी के दिल को, किसी की भावना को ठेस पहुंचे। आपके लिए शुभ रंग बनता है सुनहरा और शुभ अंक बनता है चार। अब हम लोग बात करेंगे आज के तीसरे उपाय के बारे में। तीसरा उपाय भी गोमती चक्र से ही जुड़ा हुआ है, जिससे, जिसके प्रयोग से जीवन में आगे बढ़ने के रास्ते खुलेंगे। अगर आप नौकरी पेशा व्यक्ति हैं या व्यापारी वर्ग हैं, आपके व्यापार में स्थायित्व आ गया है, एक जगह अब कहीं कोई आगे बढ़ने की स्थिति नहीं दिखती है, प्रगति के सारे रास्ते बंद हो चुके हैं, नौकरी पेशा व्यक्ति हैं, कहीं ग्रोथ नहीं मिल रही, तो इस उपाय को आप करेंगे, फायदा मिलेगा।
करना यह है कि लक्ष्मी नारायण के मंदिर में नियमित रूप से 5 शुक्रवार और आ, को जा करके 5 गोमती चक्र आपको चढ़ाना चाहिए और फिर आरती करना चाहिए। इस उपाय को करने से नियमित 5 शुक्रवार 5 गोमती चक्र समर्पित करने से प्रगति और उन्नति के मार्ग जो हैं वो खुलने लगते हैं। व्यक्ति के जीवन में जो निराशा की स्थिति आ गई थी, एक डेड एंड आ गया था आपके कार्यक्षेत्र में, उससे आपको मुक्ति मिल जाती है। अब हम लोग बात करेंगे मकर, कुंभ और मीन राशि की। मकर राशि, आर्थिक योजना बना करके चलने की आवश्यकता होगी। परिस्थितियाँ जितनी ठीक लग रही हैं उतनी ठीक नहीं है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम सर्वज्ञाय नमः मंत्र का 108 बार जाप कर लेना चाहिए और तनाव लेने से बचना चाहिए। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए काले रंग का प्रयोग करें और आपके लिए शुभ अंक बनता है 8। अब बारी कुंभ राशि की। कुंभ राशि वाले जातक लोगों को आज आपको अपने कामकाज से खुशी नहीं मिलेगी, क्योंकि आपने खुद से अपने आप से कुछ उम्मीदें बहुत ज्यादा पाल ली थी। आपकी अपने आप से खुद से जो है बहुत ज्यादा उम्मीदें थी, तो ऐसे में आज आप थोड़ा सा सेटिस्फाइड नहीं होंगे। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम परमात्मने नमः मंत्र का 108 बार जाप आपके हित में होगा। कड़वे बोल बोलने से बचना चाहिए। आपके लिए शुभ रंग बनता है गाढ़ा और शुभ अंक बनता है 9। अब बारी मीन राशि की। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए असफलता हेतु भाग्य को दोषी न ठहराएँ। भाग्य भरपूर रूप से आपके साथ बनेगा। मन से काम करने की आज आवश्यकता होगी। किसी को धोखा देने से बचना है और भगवान विष्णु की पूजा आराधना करना है। अपना बहुमूल्य समय आप नष्ट न करें, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। आपके लिए शुभ रंग बनता है केसरिया और शुभ अंक बनता है 3। तो मित्रों, अब हम लोग आ गए हैं आज के अंतिम पड़ाव पर, आज के महा उपाय को जानने के लिए। आज के महा उपाय में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से बिना तोड़फोड़ के आप अपने घर से वास्तु दोष दूर कर सकते हैं। सबसे बड़ी चीज यह है कि वास्तु दोष में को मिटाने के लिए तोड़फोड़ की आवश्यकता बहुत कम पड़ती है। जो समझदार वास्तुशास्त्री होंगे वो इस बात को जानते और समझते होंगे कि तोड़फोड़ करने से वास्तु भंग दोष, दिशा परिवर्तन वेद और रूप परिवर्तन वेद, ये तीन प्रकार के भयंकर वास्तु दोष लग जाते हैं। आज के 99.9% जो ये इंटरनेट पर हम लोगों के वीडियोस देख करके वास्तुशास्त्री पैदा हुए हैं, उनको इन चीज़ों के बारे में, इसकी सेंसिटिविटी, कितना ये संवेदनशील विषय है, उसके बारे में जानकारी ही नहीं है। कहीं भी जाते हैं, घर में तोड़फोड़ करा देते हैं, फिर उसके बाद एक तो परिवार पहले ही से परेशान था, उसके बाद और ज़्यादा परेशानी बढ़ जाती है और वो अपनी दक्षिणा लेके निकल जाते हैं। तो इस तरीके की गलती करने से बचना चाहिए। किस तरीके से बिना तोड़फोड़ के वास्तु दोष आप दूर करें, आज मैं आपको कुछ सुझाव देता हूं।
बिना सोचे समझे मकान बनवाने पर उसमें कई प्रकार के दोष उत्पन्न हो जाते हैं, जिनका असर हमारे जीवन पर पड़ने लगता है। वास्तुशास्त्रियों के अनुसार कुछ मामूली परिवर्तन करके इन वास्तु दोषों को समाप्त किया जा सकता है। उन्हीं सुझावों में से कुछ विशेष सुझाव मैं आपको बताने जा रहा हूं। यदि आपके घर की छत पर व्यर्थ का सामान पड़ा है तो उसे हटा देना चाहिए। अगर घर में जगह-जगह पर प्लास्टर उखड़ रहा है तो उसको तत्काल ही आप मरम्मत करा करके रिपेयर कराएं। यदि आपकी रसोई के गेट के ठीक सामने टॉयलेट या बाथरूम का गेट दिखाई देता है तो ये हमेशा आपकी रसोई में बन रहे भोजन को और वहां रखी हुई खाने की चीजों को निगेटिविटी से प्रभावित करेगा और जब आप उन चीजों को खाएंगे तो निगेटिविटी आप ग्रहण कर रहे हैं, इससे आपका मन और विचार अशुद्ध रहेगा। तो ऐसे में उस पे आपको दरवाजा हमेशा टॉयलेट का बंद रखना चाहिए और उसके बावजूद अगर किचन और टॉयलेट आमने सामने है या आसपास है तो टॉयलेट के दरवाजे पर आपको हमेशा एक मोटे कपड़े का कर्टन डाल करके रखना चाहिए और दरवाजा जब भी यूज करें टॉयलेट को उसके बाद तुरंत बंद करें, उसमें कोई भी आपको लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए। यदि घर के दरवाजे व खिड़कियां खुलने और बंद होने में आवाज आती है, कर्कश आवाज आती है, तो उसको तेल डाल करके या मरम्मत करा करके तत्काल ठीक करवाना चाहिए। आग्नेय कोण में, साउथ ईस्ट कॉर्नर में, यानी दक्षिण और पूर्व के कोने में रसोई न होने पर गैस चूल्हे को रसोई के आग्नेय कोण में रख करके दोष का निवारण कर सकते हैं। और अगर ये भी नहीं कर सकते तो आग्नेय कोण में एक जीरो what का बल्ब जला करके, लाल बल्ब जला करके इस दोष से बचा जा सकता है। यदि ईशान कोण में यानी नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में उत्तर और पूर्व के कोने में बोरिंग या अंडरग्राउंड टैंक आदि बन, आप नहीं बनवा सक रहे हैं तो ऐसे में ईशान कोण में एक सादा जल का कुछ स्थान आप बना दीजिए, वहां पर पानी भर के रखा जाया करे, उसको आप यूज करें तो वो बहुत अच्छा होता है। इससे आप किसी भी प्रकार से दोषों से बच जाएंगे। यदि भूखंड चौकोर नहीं है, आपका प्लॉट जो है वो स्क्वायर या रेक्टेंगुलर नहीं है, तो ये अवश्य आपको देख लेना चाहिए कि लंबाई चौड़ाई की दुगुनी से अधिक ना हो। यदि लंबाई चौड़ाई से दुगुनी के अधिक होती है तो उसके अतिरिक्त जो भी एक्स्ट्रा जमीन है, जो डबल से एक्स्ट्रा जा रही है, उसको आपको अपने प्लॉट से अलग कर देना चाहिए। उस पर एक इंडिपेंडेंट टाइप का कंस्ट्रक्शन होना चाहिए, एक स्वतंत्र इकाई का निर्माण होना चाहिए। यानी फिर ऐसे केस में दो पार्ट में घर बनना चाहिए, कंस्ट्रक्शन होना चाहिए। एक पार्ट जो पूरा प्रॉपर स्क्वायर या रेक्टेंगुलर है और जो उससे बढ़ रहा भाग है उसको फिर आपको अलग से करना चाहिए, अलग से कंस्ट्रक्ट करना चाहिए। अगर इतनी जगह नहीं है कि आप अलग से कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं तो उस जगह पर आप छोटा सा गार्डन इत्यादि बना करके उस जगह को इस्तेमाल कर सकते हैं और उससे उत्पन्न होने वाले दोष से भी बच सकते हैं। फूल पत्तियां लगाना ये जो है वास्तु दोष को निदान के रूप में बहुत सार्थक, बहुत माना हुआ उपाय है। मैंने एक नहीं एक हज़ार वीडियो में इसके यूजेस बताए हैं। तो पेड़ पौधे वनस्पतियां लगा करके भी आप वास्तु दोष दूर कर सकते हैं। तो मित्रों, आशा करता हूं कि ये छोटे-छोटे सुझाव और उपाय आपको बहुत पसंद आ रहे होंगे। आप सभी के बहुत ओवरवेलमिंग, बहुत उत्साहजनक रिस्पॉन्स हमको हमारे इन वीडियोस पर मिल रहे हैं, जिससे हमारा भी हौसला बढ़ता है कि हम आपको हर बार कुछ नया उपलब्ध कराएं। आप सभी से मेरा आग्रह है कि आप जब भी मेरे वीडियोस देखते हैं तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, और आपने अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि ईश्वर आपका कल्याण करें, आपका दिन, आपका जीवन सुखमय बना रहे। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमस्कार।
जटिल समस्या हो या भाग्य बाधा हो, व्यापार, नौकरी, शादी की समस्या, career की चिंता हो या वैवाहिक जीवन में हो सुख का अभाव, पाइए अपनी समस्त ज्योतिष्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमत्कारी, प्रभावशाली समाधान। एक जाना माना और विश्वसनीय नाम आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी। काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिष्ठित और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त राज ज्योतिषी परिवार की आठवीं पीढ़ी के ज्योतिषी और वास्तु शास्त्री आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी के द्वारा व्यक्तिगत या फिर फोन पर अपॉइंटमेंट लेने के लिए कॉल करें 9818300146, 9990724131 या फिर ईमेल करें sharma.vaibhav@gmail.com पर।